तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग Urdu grammar के अंतर्गत urdu shayeri के कुछ टॉपिक्स को समझने वाले हैं जो कि आप सभी लोगों के लिए बेसिक है। अगर ये नहीं जाने तो फिर urdu shayeri में आप लोगों को कुछ भी समझ में नहीं आएगा, ठीक है ना। और फिर अगर आप लोग जो है ना आगे की तैयारी करते हैं और जिसमें आप लोगों का उर्दू सब्जेक्ट रहेगा उसमें भी आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। Radeef, Qafiya, Matla, husne matla, Maqta, Baitul ghazal, ये सभी टॉपिक को समझेंगे जिससे आप लोगों के एग्जाम में ढेर सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चाहे क्लास टेंथ हो या फिर ट्वेल्थ। तो अगर आप टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट हैं तो फिर तो ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है ही है, लेकिन उसके अलावा अगर आप किसी एंट्रेंस या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो भी आज का ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है और काफ़ी पावरफुल होने वाला है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि Radeef किसे कहते हैं। urdu shayeri के अंतर्गत गज़ल को ही लेकर हम लोग समझते हैं कि Radeef क्या है। उससे पहले आप लोगों को समझना पड़ेगा कि मिसरा और शेर किसे कहते हैं। चलिए समझते हैं। देखिए, मैं यहाँ पर बोर्ड पर एक गज़ल लिख दी हूँ ब्लैक कलर के मार्कर से, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। ये एक गज़ल है। आप लोग इस गज़ल में देखिए, सबसे पहला लाइन, सबसे पहले लाइन को देखेंगे तो ये दो भागों में बटा हुआ है, ठीक है। पहला भाग, पहला हिस्सा ये, दूसरा हिस्सा ये, यानी कि पहला लाइन जो है ना वो दो हिस्सों में बटा हुआ है, दो भागों में बटा हुआ है। ये हो गया पहला हिस्सा, पहला भाग, और ये हो गया दूसरा हिस्सा, यानी कि दूसरा भाग। इसी को हम लोग कहते हैं मिसरा, यानी कि इस गज़ल के पहले लाइन में दो मिसरे हैं, पहला मिसरा ये, दूसरा मिसरा ये, ठीक है। उसी तरीके से दूसरे लाइन में भी दो मिसरे हैं, पहला मिसरा ये, दूसरा मिसरा ये। उसी तरीके से तीसरे लाइन में भी दो मिसरे, चौथे लाइन में भी दो मिसरे और पांचवें लाइन में भी दो मिसरे। तो मिसरा तो समझ में आ गया। मिसरा कैसे लिखा जाता है लिखकर भी मैं बता दे रही हूँ। देखिए, मिसरा ऐसे लिखा जाता है, ठीक है, ठीक है, मिसरा समझ में आ गया। अब हम लोग समझते हैं शेर किसे कहते हैं। शेर, ये ये वाला शेर नहीं, ये वाला शेर का मतलब होता है लायन, ठीक है, यानी कि जंगल वाला शेर। ये वाला शेर नहीं, ये आयन वाला शेर, ठीक है। तो शेर क्या है urdu shayeri में शेर किसे कहते हैं? दो मिसरे मिलकर एक शेर बनते हैं। तो देखिए, पहले लाइन में दो मिसरे हैं ना, पहला मिसरा ये और दूसरा मिसरा ये, तो इन दोनों को इकट्ठे में हम लोग क्या कहेंगे, शेर कहेंगे। तो ये हो गया पहला शेर। उसी तरीके से दूसरे लाइन में भी दो मिसरे हैं, तो दो मिसरे मिलकर शेर बनते हैं, ठीक है ना। तो ये हो गया दूसरा शेर, क्योंकि इसमें भी दो मिसरे हैं। उसी तरीके से तीसरे लाइन में देखिए, इसमें भी दो मिसरे हैं, तो इसको कहेंगे तीसरा शेर। उसी तरीके से यहाँ पर चौथे लाइन में भी दो मिसरे हैं, तो इसको कहेंगे चौथा शेर। और पांचवें लाइन में भी दो मिसरे हैं, तो दो मिसरे मिलकर क्या बनते हैं, शेर बनते हैं। तो ये पांचवा शेर हो गया। तो आप बताइए इस गज़ल में कितने शेर हैं और कितने मिसरे हैं, एक बार कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पर समझते हैं मिसरा और शेर आप लोगों को समझ में आ गया कि हाँ, शेर जो है ना दो मिसरों से मिलकर बना होता है। अब हम लोग समझते हैं Radeef, ठीक है। गज़ल के शेर के आखिरी वाले हिस्से में चले जाइए, यानी कि सबसे लास्ट में चले जाइए, जो शब्द, जो लफ्ज़ बार बार रिपीट होता है ना, उसी को हम लोग कहते हैं Radeef. जैसे कि अब इसको पढ़ना शुरू करते हैं। पहला ये शेर है, पढ़िए। दायम पड़ा हुआ तेरे दर पर नहीं हूँ मैं, खाक ऐसी ज़िंदगी के पत्थर नहीं हूँ मैं, क्यों ना क्यों गर्दिश मुदाम से घबरा न जाए दिल, इंसान हूँ प्याला व सागर नहीं हूँ मैं, यारब ज़माना मुझको मिटाता है किस लिए, लौहे जहाँ पर हर्फ़ मुकर्रर नहीं हूँ मैं, किस वास्ते अजीज़ नहीं जानते मुझे, लाल व ज़ुमुर्द व ज़र व गौहर नहीं हूँ मैं, गालिब वजीफ़ा ख्वार हो दो शाह को दुआ, वह दिन गए जो कहते थे नौकर नहीं हूँ मैं। तो ये गज़ल है। आप देखिए शेर के लास्ट में चले जाइए, दायम पड़ा हुआ तेरे दर पर नहीं हूँ मैं, ये एक मिसरा हो गया, पहला मिसरा, और ये दूसरा मिसरा। तो पहले मिसरे के अगर हम लोग लास्ट में जाते हैं तो लास्ट में है नहीं हूँ मैं, नहीं हूँ मैं, और फिर दूसरे मिसरे के भी लास्ट में नहीं हूँ मैं, ठीक है। उसी तरीके से दूसरे शेर में भी आ जाइए, दूसरे शेर के पहले वाले मिसरे में लास्ट में नहीं हूँ मैं नहीं देखने को मिल रहा है, दूसरे मिसरे में देखने को मिल रहा है, देखिए है ना, नहीं हूँ मैं। उसी तरीके से यहाँ पर देखिए लास्ट में नहीं हूँ मैं, नहीं हूँ मैं, नहीं हूँ मैं, यानी कि नहीं हूँ मैं, ये एक ऐसा जुमला आप यूँ कह सकते हैं क्योंकि इसमें तीन लफ्ज़ है, ठीक है ना। एक ऐसा लफ्ज़ है जो कि बार बार रिपीट हो रहा है, ये शेर के या फिर मिसरे आप बोलिए, मिसरे के आखिर में आ रहा है और बार बार रिपीट हो रहा है ये लफ्ज़, तो इसी को क्या कहेंगे, Radeef कहेंगे। तो इस गज़ल में बताइए Radeef क्या है? Radeef है नहीं हूँ मैं, क्योंकि नहीं हूँ मैं ये बार बार रिपीट हो रहा है, तो यही क्या कहलाएगा, Radeef कहलाएगा। तो यहाँ पर लिख दे रही हूँ मैं, Radeef है, इस गज़ल का Radeef है नहीं हूँ मैं, ठीक है। ये जो गज़ल मैं लिखी हूँ इस गज़ल का Radeef क्या है, नहीं हूँ मैं, नहीं हूँ मैं बार बार रिपीट हो रहा है कि दायम पड़ा हुआ तेरे दर पर नहीं हूँ मैं, खाक ऐसे ज़िंदगी के पत्थर नहीं हूँ मैं, ठीक है, क्यों गर्दिश मुदाम से घबरा ना जाए दिल, इंसान हूँ प्याला व सागर नहीं हूँ मैं, लास्ट में नहीं हूँ मैं, नहीं हूँ मैं, नहीं हूँ मैं, ठीक है। तो ये हो गया Radeef. अब हम लोग समझते हैं Qafiya. Qafiya जो है ना, Radeef के ठीक एक कदम पीछे चले आइए, ठीक है, Radeef के एक कदम ठीक पीछे चले आइए, उस लफ्ज़, अगर वो लफ्ज़ का प्रोनाउंसिएशन सेम मिल रहा है हर मिसरे में तो उसको कहते हैं हम लोग Qafiya. ज़रा हम लोग समझते हैं यहाँ पर एग्जाम्पल लेकर। यहाँ पर ये Radeef है, नहीं हूँ मैं, यहाँ पर भी Radeef है, नहीं हूँ मैं। Radeef के ठीक एक कदम पीछे जाना है, यहाँ पर क्या है, पर, ठीक है। उसी तरीके से यहाँ पर नहीं हूँ मैं, ये Radeef है, इसके ठीक एक कदम पीछे चले जाइए, क्या है, पत्थर, पर, पत्थर। और उसी तरीके से यहाँ पर भी Radeef है, Radeef के एक कदम ठीक पीछे जाना है, लास्ट एक कदम पीछे जा रहे हैं तो क्या है, सागर, नहीं हूँ मैं, ये Radeef है, Radeef के ठीक एक कदम पीछे जाइए, मुकर्रर। फिर Radeef के एक ठीक कदम पीछे जाइए, गौहर। फिर इस शेर में Radeef के एक ठीक एक कदम ठीक पीछे जाइए तो क्या होगा, नौकर। तो आप देखिए पर, पत्थर, सागर, मुकर्रर, गौहर, नौकर, यानी कि प्रोनाउंसिएशन, उच्चारण मिल रहा है, भले ही एक जैसा शब्द नहीं है लेकिन प्रोनाउंसिएशन, उच्चारण मिल रहा है ना, इसी को कहते हैं क्या, Qafiya. तो इस पूरे गज़ल में बताइए Qafiya क्या है? Qafiya है पर, पत्थर, सागर, मुकर्रर। लास्ट में क्या है? र, र, देखिए पर में लास्ट में र, ठीक है, पत्थर में लास्ट में र, सागर में लास्ट में र, मुकर्रर में लास्ट में र, गौहर में लास्ट में र और नौकर में लास्ट में र। तो यानी कि जो है ना यहाँ पर प्रोनाउंसिएशन, उच्चारण मिल रहा है, तो इसको क्या कहेंगे? Qafiya. बताइए इसमें कौन Qafiya कितना है? एक है पर, तो लिख दीजिए पर, पर एक Qafiya है। उसी तरीके से यहाँ पर पत्थर एक Qafiya है, ठीक है, पत्थर, ठीक है। और उसके बाद से सागर भी क्या है, एक Qafiya है, सागर Qafiya है। उसी तरीके से मुकर्रर भी एक Qafiya है। मतलब कि यहाँ पर जगह नहीं है लिखने का, लेकिन इतना समझिए कि इसी को क्या कहते हैं, Qafiya, जो कि ठीक Radeef के एक कदम पीछे जाने पर मिलता है। अब आगे बढ़ते हैं, मतला किसे कहते हैं? मतला तो बहुत आसान है, अगर Radeef और Qafiya समझ गए तो मतला बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगा। गज़ल का पहला शेर जो हम Radeef और हम Qafiya हो, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, मतला कहते हैं। यानी कि गज़ल का पहला शेर होना चाहिए और Radeef और Qafiya होना चाहिए दोनों मिसरों में। देखिए पहला मिसरा, पहले ये गज़ल का पहला शेर है, देख सकते हैं पहला शेर मैं लिख दी हूँ यहाँ पर, और ये इस पहले शेर का पहला मिसरा और ये दूसरा मिसरा। अब देखिए दोनों मिसरे में क्या Radeef है? तो जी हाँ, नहीं हूँ मैं, नहीं हूँ मैं, दोनों मिसरे में क्या है, Radeef है। अब देखिए Qafiya है, तो जी हाँ बिल्कुल है, पत्थर और पर, यानी कि लास्ट में मतलब प्रोनाउंसिएशन सेम मिल रहा है, र र दोनों में लास्ट में है, ठीक है। यानी कि इन दोनों मिसरों में Radeef भी है और Qafiya भी है, तो इस शेर को हम लोग क्या कहेंगे, मतला कहेंगे। यानी कि गज़ल का पहला शेर जिसमें Radeef, जिसके दोनों मिसरों में Radeef भी हो और Qafiya भी हो, उस तरह के शेर को कहते हैं हम लोग मतला। यानी कि पहला गज़ल का पहला शेर जो हम Radeef और हम Qafiya हो, उसको कहा जाता है मतला। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं हुस्न मतला। हुस्न मतला किसे कहते हैं? अगर गज़ल का दूसरा वाला शेर भी, अगर गज़ल का दूसरा वाला शेर के दोनों मिसरे में भी Radeef और Qafiya हो, तो उसको हम लोग कहते हैं हुस्न मतला। जैसे कि ये गज़ल का पहला शेर है और ये हो गया दूसरा दूसरा शेर। दूसरा शेर के दोनों मिसरों को देखिए, क्या दोनों मिसरे में Radeef और Qafiya है? नहीं, सिर्फ एक ही मिसरे में है। यानी कि जो पहला वाला मिसरा है और जो दूसरा वाला मिसरा है, दोनों में नहीं है Radeef Qafiya. जो लास्ट वाला दूसरा वाला मिसरा है ना, इसमें Radeef है और Qafiya है, तो इसको हुस्न मतला नहीं कहेंगे। हुस्न मतला तब इसको कहेंगे जब पहले वाले मिसरे में भी Radeef हो, मतलब यहाँ पर भी नहीं हूँ मैं रहता और यहाँ पर Qafiya रहता, तब हम लोग इसको क्या कहते हैं, हुस्न मतला कहते हैं। तो ध्यान से एक बार फिर से सुन लीजिए कि अगर गज़ल का दूसरा शेर भी हम Qafiya और हम Radeef हो, यानी कि दोनों दूसरे शेर के दोनों मिसरे में Qafiya और Radeef हो, तो उसको हम लोग कहते हैं हुस्न मतला। क्या इस गज़ल में हुस्न मतला है? तो नहीं है, क्योंकि दूसरे शेर के दोनों मिसरे में Radeef Qafiya नहीं है। अगर दोनों मिसरे में Radeef Qafiya रहता तो हम लोग इसको हुस्न हुस्न मतला कहते हैं। सिर्फ लास्ट वाले दूसरे मिसरे में Radeef और Qafiya है।
ठीक है, पहले वाले मिसरे में नहीं है, यानी कि दोनों वाले मिसरे में नहीं है, इसी वजह से हम इसको हुस्न मतला कहें नहीं कहेंगे, मतलब कि इस गज़ल में हुस्न मतला नहीं है। ठीक है, तो I hope आप लोगों को मतला और हुस्न मतला समझ में आ गया होगा। अब आगे बढ़ते हैं Maqta. Maqta गज़ल के सबसे आखिरी वाले शेर को कहते हैं जिसमें शायर हज़रात अपने तखल्लुस इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि ये जो गज़ल है इसका सबसे आखिरी वाला शेर ये है, पांचवा शेर, कि गालिब वजीफ़ा ख्वार हो दो शाह को दुआ वह दिन गए जो कहते थे कि नौकर नहीं हूँ मैं। अब देखिए इसमें मिर्ज़ा गालिब, ये जो गज़ल है ना ये मिर्ज़ा गालिब का है, मिर्ज़ा असदुल्लाह का गालिब का, और उनका तखल्लुस है गालिब, यानी कि वो अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में गालिब नाम यूज़ करते हैं। तो देखिए ये आखिरी शेर है और इसमें मिर्ज़ा गालिब जो है ना अपना तखल्लुस गालिब यूज़ किए हैं, तो इस शेर को क्या कहेंगे, Maqta कहेंगे। यानी कि गज़ल का आखिरी वाला शेर जिसमें शायर हज़रात अपना तखल्लुस इस्तेमाल करें उसे हम लोग कहते हैं क्या, Maqta. तो मिर्ज़ा गालिब का तखल्लुस देखिए ये गालिब इस्तेमाल की है ना, यानी कि लास्ट में इनका तखल्लुस देखने को मिल रहा है गालिब, तो इस शेर को क्या कहेंगे हम लोग, Maqta कहेंगे। ठीक है, अब समझते हैं Baitul ghazal किसे कहते हैं। बहुत ही आसान है, गज़ल का सबसे फेमस शेर उसे कहते हैं Baitul ghazal. जैसे कि फ़िल्म में कोई कोई डायलॉग फेमस नहीं हो जाता है, पुष्पा झुकेगा नहीं, ठीक है, आप लोग सुने होंगे, या फिर मेरे करण अर्जुन आएंगे, या फिर गाना का कोई कोई एक लाइन फेमस हो जाता है, जैसे कि दिल गलती कर बैठा है, गलती कर बैठा है दिल, या फिर खुशी जब भी तेरी मैं कम देखता हूँ, जुबिन नौटियाल का सॉन्ग है, मतलब कोई कोई एक लाइन फेमस हो जाता है। उसी तरीके से अगर गज़ल का भी कोई एक लाइन फेमस हो जाए उसको हम लोग कहते हैं Baitul ghazal, यानी कि सबसे फेमस शेर को हम लोग कहते हैं Baitul ghazal. अब बताइए ये जो गज़ल है इसमें सबसे फेमस शेर माना गया है, दायम पड़ा हुआ तेरे दर पर नहीं हूँ मैं, खाक ऐसी ज़िंदगी के पत्थर नहीं हूँ मैं। यानी कि यहाँ पर जो है ना इस लाइन का मतलब ये हुआ कि मैं तुम्हारे दर पर हमेशा पड़ा हुआ नहीं रहूँगा। यहाँ पर ये अपने महबूब को कहते हैं, मिर्ज़ा गालिब जो है ना अपने महबूब को कहते हैं कि मैं तुम्हारे दर पर, तुम्हारे दरवाजे पर हमेशा ऐसे पड़ा हुआ नहीं रहूँगा, क्योंकि मैं पत्थर नहीं हूँ, मैं एक इंसान हूँ और इंसान के अंदर जज्बात होते हैं, फीलिंग्स होती हैं, ठीक है, वो एक जगह पत्थर की तरह नहीं रह सकता, ठीक है, और खाक है ऐसी ज़िंदगी पर कि मैं पत्थर की तरह एक जगह खड़े रहूँ, ठीक है। तो ये जो लाइन है ये फेमस है। या फिर एक और लाइन इसमें फेमस है कि यार अब ज़माना मुझको मिटाता है किस लिए है, लौ है जहाँ पर हर्फ़ मुकर्रर नहीं हूँ मैं। इस शेर में मिर्ज़ा गालिब जो है ना ज़माना से, लोगों से तंग आकर खुदा से कह रहे हैं, रब से कह रहे हैं कि या रब मुझको ये ज़माना किस लिए मिटाना चाहता है, मैं इस लौहे जहाँ पर हर्फ मुकर्रर तो नहीं हूँ, यानी कि दो बार लिखा हुआ हर्फ तो नहीं हूँ कि एक को काट दो एक को मिटा दो तो दूसरे से काम चल जाएगा। मैं इस दुनिया में एक ही पैदा हुआ हूँ और ये ज़माना मुझको क्यों मिटाना चाहता है, ठीक है। तो ये भी काफ़ी फेमस शेर है, लेकिन सबसे ज़्यादा फेमस इसी को माना जाता है, मतलब यही है Baitul ghazal, ठीक है। तो I hope आप लोगों को Baitul ghazal भी समझ में आ गया होगा और ये लास्ट टॉपिक था। अब आती है होमवर्क की बारी। अब मैं आप लोगों से कुछ क्वेश्चन पूछूंगी और आप लोगों का जो है ना आंसर कमेंट बॉक्स में आना चाहिए, एकदम करेक्ट आना चाहिए। चलिए, आर यू रेडी? मैं आप लोगों को क्वेश्चन देती हूँ। देखिए यहाँ पर मैं एक शेर लिख दी हूँ, दो लाइन है ना इसमें, दो मिसरा है। जिहाल मिस्की मकुन तगाफुल दुराए नैना बनाए बतिया। आप लोगों को कोई गाना याद आ रहा है? जिहाल मिस्की मकुम बरंजिस बहाल हिजरा, बेचारा दिल है सुनाई देती है जिसकी धड़कन, तुम्हारा दिल या हमारा दिल है। तो ये गाना जो है ना, समझिए कि इसी शेर को थोड़ा जो मॉडिफाई करके बनाया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर पढ़िए, जिहाल मिस्की मकुन तगाफुल दुराए नैना बनाए बतिया, किताब हिजरा नदाम नदारम एजा न लेहू काहे लगाए छतिया, ठीक है। तो ये एक मैं शेर लिख दी हूँ यहाँ पर। अब इस शेर में आप लोगों को बताना है कि इस शेर में Radeef कौन सा है और उसके बाद से Qafiya कौन सा है। बस यही दो चीज़ आप लोगों को बताना है और कुछ नहीं। ये आप लोगों का होमवर्क है। और अभी आप लोगों को कमेंट बॉक्स में अगर आप लोगों को जो कुछ भी समझाया गया है, ये सारे टॉपिक अगर समझ में आए हैं, देन आप लोग, ये सवाल तो बहुत ही ज़्यादा आसान है, इस सवाल का जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं, ठीक है। तो Radeef और Qafiya इस शेर का आपको बताना है, ठीक है। ये हो गया आप लोगों का, आप लोगों के लिए क्वेश्चंस। चलिए, अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उससे पहले मेक श्योर कि आप लोगों ने वीडियो को लाइक कर दिया हो, चैनल पर नए नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिया हो, और उसके बाद से वीडियो को आप लोगों ने शेयर कर दिया हो जितना ज़्यादा हो सके, ताकि दूसरे लोग भी इस वीडियो का लाभ उठा सके, ठीक है। तो चलिए अब ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। तो इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। आई होप आप लोगों ने वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिया होगा। अब हम लोग इसके नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, आप लोग इंतज़ार कीजिएगा, बहुत जल्द इसका अगला वीडियो अपलोड होगा। और हाँ, हिंदी ग्रामर जो आप लोगों को पढ़ाया जा रहा है तो हिंदी ग्रामर पर भी आप लोग ध्यान दीजिए। जिस तरह Urdu grammar को कवर कराया जा रहा है और लगभग टॉपिक कवर कराया जा चुका है, उसी तरीके से हिंदी ग्रामर भी कवर कराया जा रहा है। तो आप लोग हिंदी ग्रामर को भी पढ़िए, क्योंकि हिंदी ग्रामर से थर्टी थ्री परसेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो हिंदी ग्रामर के वीडियोज़ को बिल्कुल भी मिस नहीं करना है, हर एक टॉपिक को पढ़ना है, ठीक है। अब हम लोग फिर मिलेंगे इसके नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।